यह professional examination board मद्यप्रदेश की official site का home page है आपको ध्यान दे लेना है यहाँ पे latest update सबसे उपर यूपर दिया गया है group 5 की यह post है जिसमें pharmacist, lab technician and other post है जिसमें staff nurse की सबसे ज्यादा post होने वाले है कितनी post होने वाले है क्या क्या पूरी चीज़ें होने वाले है वो सब बताने वाला हूं तो इसी notification को आपको download करना है और यहाँ पर यह rule book दी गई है और यह advertisement भी दिया गया है तो अपने सीधा rule book को ही download कर लेते हैं पूरी information ले लेते हैं यहीं से आपके online forum भी fill up होने start हो जाए तो यह notification है वो अपने सामने open होकर आ गया है इस notification में सारी चीज़ें आपके सामने आ जाएगी professional examination board भोपाल मद्दे परदेश की वेकेंसी है जिसमें staff nurse, lab technician, pharmacist, grave check-in and other post होने वाली है कितनी post होगी क्या क्या post होगी सारी बात करेंगे permanent vacancy होने वाली है, government की vacancy आपकी होने वाली है तो यहां पर online आवेदिन पत्र बरवाए जाएंगे और 10-10-2020 से आपके जो आवेदिन पत्र हो इस्टार्ट हो जाएंगे 24-10-2020 तक यूँ फोरम बरे जाएंगे और आगे दिन पत्र में संसोदन है वो 10-10-2020 से हो जाएंगे और जो संसोदन करने की लास्ट डेट है वो आपके 29-10-2020 रहेगी और एक्जाम की डेट और दिनाग और दिन भी यहां पे दे दिया गया है तो एक्जाम है वो आपका 16-10-2020 से इस्टार्ट होकर 27-10-2020 तक होगा काफी पोस्ट है तो 16-10-2020 से इस्टार्ट हो जाएगा और 27-10-2020 तक आपके ओनलाइन एक्जाम होने वाली है फरिक्षा के लिए सुल्क लेगेगा जिसमें जो अन्डिजरो के केंडिडेट्स है उनको 500 रुपे की यहां पे एक्जामिनेशन फीस देनी पड़ेगी और जो मद्दे परदेश के केंडिडेट्स है जो अनुसुची जाती, जन जाती, अन्यापिचरावर नहीं सक्जन है उनके लिए 500 रुपे की फीस देनी पड़ेगी और जो बेक लोग की बरती है उसके लिए कोई फीस आपको नहीं देनी पड़ेगी लेकिन सिद्धी जो बरती है उसमें इस टाइब की 500 रुपे की और 500 रुपे की और 500 रुपे की फीस आपको देनी पड़ेगी और 20 रुपे आपके फोरम फिलब करने की फीस भी लगने वाली है उपर जो एकजाम की फीस है वो अलग से रहने वाली है इसके अलाबा यहां पे जो 2 बारियों में एकजाम होगा उसके बारे में भी लिख दिया गया है कि 2-2 गंटे का आपका एकजाम होगा और सबसे जो बड़ी सरते हैं इस vacancy की वो बता देते हैं आपके पास आधार card होना बहुत ही जरूरी है तबी आप इस vacancy में apply कर सकते हैं अगर आपके पास आधार card नहीं है तो आप पंजिन करवा दें और उसमें आपका mobile number update होना चाहिए इसके अलावा आपके पास जो बी जो valid ID card है उसमें आपका नाम, photo और जो mobile number है, email आईडिया वो सभी के सभी आप इसमें update होने चाहिए गाईज इसके अलावा जो main सर्थ और सबसे बड़ी सर्थ है जो other state के candidates के लिए important होने वाली है वो इसमें लिखी गई है कि उप्रोक्त सभी पदों के लिए अभ्यरतियों को मद्य परदेश राज्य के रोजगार कारियल में जीवित पंजियन होना चाहिए यानि इस पोस्ट के लिए अगर आप apply करना चाहते हैं जो पोस्ट में आगे बताने वाला हूँ जिसमें staff nurse, mail staff nurse, radiographer, pharmacist और pyramid post होने वाली है तो इसमें जो मद्य परदेश का रोजगार कारिय इसमें आपका registration होना चाहिए तब ही आप इसमें apply कर सकते हैं तो यह होगी है main main सरते उसके बाद में guys यहाँ पे examination board की जो अलग-अलग post है उसके बारे में है post का qualification आपको बता देता हूँ कि किस तरह से कितनी post यहाँ पे रहनी वाले guys उसके अधार पे आप यहाँ पे decide कर सक post की अपने सामने सूची जिसमें staff nurse है वो 525 post रखे गई है पूरुस staff nurse की 222 post रखे गई है ECG technician की यहाँ पे 5 post रखे गई है radiographic technician की 233 post रखे गई है लेब assistant की 155 post रखे गई है और यहाँ पे radio therapy technician है उसके भी 48 post यहाँ पे रखे गई है इसके अलवा अब अपने सामने post आ जा और technical assistant, technical assistant, occupational therapist, ortho technician, ot assistant, ot assistant के लिए अलग से post है और reflectionist, dialysis technician के लिए है उसके अलवा prosthetics and ortho doctor technician, pharmacist grade second की भी यहाँ पे post 67 post रखे गई है डार्क रूम assistant की भी post यहाँ पे रखे गई है, anesthesia technician, काडियो थोरेसिक technician, dental hygienic, dental mechanic, dental technician और नेतर सायक, speech therapist, physiotherapist, dresser, dresser to TB and chest, health visitor की post रखे गई है, पसू, चिकिसा, अधिकारी, nursing sister की भी यहाँ पे total 6 post रखे गई है और इसके लवा डिक्टेशन होल, midwife, A9 की भी यहाँ पे post रखे गई है, तीन ही post रखे गई है, परियोग साला सायके भी post रखे गई है, और pharmacist grade की भी यहाँ पे दो post रखे गई है तो इस प्रकार से 2150 total post इस vacancy में होने वाली है, तो गाई जो भी post मैंने उपर बताई है, इन post के लिए जो भी डिपलोमा या डिग्री चाहिए होता है, वो common चीज़े होती है, आपको पता होना चाहिए, जैसे staff nurse के लिए GNM BAC apply कर सकते हैं, ECG technician के लिए ECG का डिपलोमा होना चाहिए, रेडियोग्राफर के लिए डिपलोमा ना चाहिए, तो ये सब डिपलोमा डिग्री आपको चाहिए चाहिए, इसके अलवा मद्य परदेश जो council है, जैसे staff nurse के लिए मद्य परदेश nursing council का registration चाहिए, और जो paramedical post है, उनके लिए मद्य परदेश की जो paramedical council है, उसस registration आपका हो, तब ही आप इसमें apply कर सकते हैं, ये main सरते रखे गई है, और यहाँ पर मद्य परदेश का जो रोजगार कारियल है, उससे आपका पंजिकरन भी होना चाहिए, तब ही आप इस vacancy में apply कर सकते हैं, तो पूरी सरते इस notification को download करके आप पढ़ सकते हैं, जब आप sure ह हो जाएं, उसके बाद में आपको दस दस 2020 चे ओनलाइन फोरम फिल अप कर देना है,